नमस्कार दोस्तों और वेलकम टू study news. आज मैं आपको Mauritius के बारे में बताऊंगा। इससे पहले मैंने आपको मेडागास्कर के बारे में भी बताया था। Mauritius मेडागास्कर के पास स्थित एक island country है। ये साढ़े बारह लाख लोगों की आबादी वाला एक छोटा island country है। इसकी राजधानी पोर्ट लुइस है। यहाँ पर हिंदी भी बोली जाती है क्योंकि यहाँ अधिकतर इंडियंस रहते हैं। इस देश में बहुत खूबसूरत व्यूज़ देखने को मिल जाते हैं। सो जानेंगे इसके बारे में। So let's start. Mauritius का officially name the Republic of Mauritius है। ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट के मेनलैंड से लगभग 2000 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस island country के छोटे छोटे आइलैंड है, जिसमें मेन आइलैंड Mauritius है, फिर Rodrigues है, Agalega है और St Brandon है। ये सभी Reunion island के पास हैं, जो France का एक आइलैंड है। चलिए मैं अब आपको मैप में भी दिखा देता हूँ। ये है हमारा भारत, इसके सदर्न पार्ट में ये हिंद महासागर है। मेडागास्कर के ईस्ट में ये Reunion के बगल में ये है Mauritius, जिसकी राजधानी है पोर्ट लुइस। फिर Mauritius से ईस्ट में जाएंगे और ये है यहाँ पर Rodrigues, और Mauritius का एक आइलैंड जो Seychelles के पास यहाँ पर ये है Agalega. ये इसके सदर्न पार्ट को साउथ Agalega कहते हैं। फिर Mauritius के साउथ ईस्ट में जाएंगे तो यहाँ पर है ये छोटा सा आइलैंड, ये है St Brandon island. तो ये सब Mauritius के छोटे छोटे आइलैंड्स हैं। इस देश की हिस्ट्री की बात करें तो सबसे पहले यहाँ 975 ईस्वी में अरब नाविक यहाँ आए थे और इन्होंने इस द्वीप का नाम Dina Arobi रखा था। इसके बाद पंद्रह में डचों ने इसे कब्जा लिया। फिर Mauritius के ऊपर एक शताब्दी से अधिक तक, अधिक समय तक डचों ने इसे कब्ज़े में रखा। फिर इसके बाद फ्रांसीसी आए और 1715 ईस्वी में Mauritius को Isle de France नाम देकर इसे अपने नियंत्रण में कर लिया। इसके बाद ब्रिटेन ने पेरिस की संधि में इसे अपने अधीन कर लिया। इस तरह आप समझ सकते हैं कि Mauritius पे डचों ने, France ने और United Kingdom तीनों ने राज किए। ये आप पिक्चर देख सकते हैं, ये national history museum of Mauritius की है।
ये पिक्चर ये दर्शाता है कि 1965 में Mauritius की स्वतंत्रता के तीन साल पहले ब्रिटेन ने Mauritius क्षेत्र से छागोस द्वीप समूह को विभाजित किया था और महासागरीय क्षेत्र के निर्माण के लिए Seychelles के अल्दाबरा, फरक्वाहर और डेसर्च के द्वीपों को विभाजित किया था। इस समय UK ने जबरन द्वीप समूह के स्थानीय लोगों को निष्कासित कर दिया था और अपने एक द्वीप जिसका नाम डिएगो गार्सिया है उसे संयुक्त राज्य अमेरिका को किराए पर दे दिया था। इस विवाद का हल अभी जाकर निकला 2019 में, जब ये विवाद अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय तक गया। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने जल्द से जल्द ब्रिटेन को मार्गस और चागोस द्वीप वापस सौंपने का आदेश दिया है। Mauritius अपना इंडिपेंडेंस डे 12 मार्च 1968 को मनाता है और रिपब्लिक डे 12 मार्च उन्नीस सौ बानवे को मनाता है। हालिया गवर्नमेंट की बात करें तो इस समय Mauritius में यूनिटरी पार्लियामेंट्री रिपब्लिक की सरकार है, जिसके प्रेसिडेंट हैं पृथ्वीराज सिंह रूपन और प्राइम मिनिस्टर हैं पर, परविंद जुगनौथ। और वहाँ के लेजिस्लेचर को नेशनल असेंबली कहते हैं। वहाँ कोई उच्च सदन या निम्न सदन नहीं होता है। Mauritius के कल्चर की बात करें तो यहाँ पे लोग बहुत सारी शादियाँ कर सकते हैं और यहाँ पे बहुत सारे धर्मों को माना जाता है और बहुसांस्कृतिक और बहुभाषी लोग रहते हैं। Mauritius का मानव विकास सूचकांक में एक अच्छा स्थान है। वर्ल्ड बैंक के हिसाब से Mauritius को एक उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था में रखा गया है। अफ्रीकी क्षेत्र में बात करें तो Mauritius एक विकसित अर्थव्यवस्था में से एक माना जाता है। यहाँ पे सरकार मुफ्त स्वास्थ्य देखभाल देती है और कई जगहों पे मुफ्त शिक्षा है और वरिष्ठ नागरिकों और विकलांगों के लिए मुफ्त सार्वजनिक परिवहन प्राप्त प्रदान किया जाता है। Mauritius को ग्लोबल पीस इंडेक्स 2019 में सबसे शांतिपूर्ण देशों में से स्थान दिया गया था। African continent की बात करें तो Mauritius एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पे हिंदुओं की संख्या ज़्यादा है और हिंदू मंदिरों की भी संख्या यहाँ पर ज़्यादा है। यहाँ पे मेनली इंग्लिश लैंग्वेज का यूज किया जाता है। Mauritius की इकोनॉमी की बात करें तो इनकी जीडीपी 31 बिलियन या 32 बिलियन यूएस डॉलर है, जो विश्व में 133वां स्थान रखता है और पर कैपिटा पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर है, जो इकसठवीं रैंक पर है। यहाँ पे मॉरिशियन रुपीज़ यूज़ होती है।
1968 में ब्रिटेन से आज़ादी के बाद से Mauritius कम आय वाला एक देश था। इसकी अर्थव्यवस्था कृषि आधारित थी और पर्यटन, वस्त्र, चीनी और वित्तीय सेवाओं पर आधारित थी। लेकिन यह इसी से ही एक विकसित राष्ट्र बना। स्वतंत्रता के बाद Mauritius की आर्थिक इतिहास और सफलता की वजह से ही इसे अफ्रीका की सफलता कहा जाता है। इस समय Mauritius में हाल के वर्षों में information and communications technology, safe food, hospitality and property development, health care, renewable energy और एजुकेशन, ट्रेनिंग्स और कई इम्पोर्टेंट सेक्टर्स से यहाँ पे आय का स्रोत बना हुआ है। Mauritius की ज्योग्राफी की बात करें तो इस देश का क्षेत्रफल 2040 किलोमीटर वर्ग है। यह आकार के हिसाब से दुनिया का 170वां सबसे बड़ा देश है। Mauritius की एक लंबी जलीय सीमा है जो Seychelles के साथ भागीदारी में है। Mauritius की बात करें तो Mauritius द्वीप जो लगभग आठ मिलियन साल पहले ज्वालामुखी गतिविधि द्वारा बना था। ये St Brandon, Reunion और Rodrigues के साथ मिलकर ये द्वीप मैस्करन द्वीप कहलाते हैं। कहा जाता है कि Mauritius ओशियन के भीतर ज्वालामुखी विस्फोट के कारण उभरा क्षेत्र है। Mauritius में बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो यह देश दुनिया के कुछ दुर्लभ पौधों और जानवरों का घर है। जब 1507 में पुर्तगाली यहाँ पर आए तो वो अपने साथ स्तनधारी जीव भी यहाँ पर लेकर आए थे। इससे पहले Mauritius island पे स्तनधारी जीव नहीं हुआ करते थे। यहाँ पर वन का दो परसेंट से भी कम हिस्सा दक्षिण पश्चिम में Black River Gorges National Park, दक्षिण पूर्व में बम्बस माउंटेन रेंज और उत्तर पश्चिम में मोका पोर्ट लुइस रेंज में केंद्रित है। यहाँ के जंगल अपने विविधता के कारण जाने जाते हैं। Mauritius एक प्रमुख पर्यटन स्थल है। पर्यटन के क्षेत्र में Mauritius की अर्थव्यवस्था का चौथा योगदान है। इस देश में बहुत सारे व्यूज़ हैं, बहुत अच्छे व्यूज़ हैं। ये आइलैंड country उष्णकटिबंधीय जलवायु में आता है, इसलिए यहाँ पे साफ़ पानी के रिजर्व्स हैं, समु, लंबी समुद्र तट है। 2019 पे यहाँ पर लगभग चौदह लाख पचास हज़ार लोग घूमने आए थे। तो ये थी पूरी जानकारी इस देश के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.
चलिए मैं अब आपको मैप में भी दिखा देता हूँ। ये है हमारा भारत, इसके सदर्न पार्ट में ये हिंद महासागर है। मेडागास्कर के ईस्ट में ये Reunion के बगल में ये है Mauritius, जिसकी राजधानी है पोर्ट लुइस। फिर Mauritius से ईस्ट में जाएंगे और ये है यहाँ पर Rodrigues. और Mauritius का एक आइलैंड जो Seychelles के पास यहाँ पर, ये है Agalega. ये इसके सदर्न पार्ट को साउथ Agalega कहते हैं। फिर Mauritius के साउथ ईस्ट में जाएंगे तो यहाँ पर है ये छोटा सा आइलैंड, ये है St Brandon island. तो ये सब Mauritius के छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं।